बारहवें घर के स्वामी बृहस्पति राहु के साथ। अब बारहवां घर किसका होता है? वैवाहिक लाइफ का होता है, जेल का होता है। नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। 22 अप्रैल से बृहस्पति गोचर चेंज कर रहे हैं, मतलब वो मेष राशि में जा रहे हैं। तो गोचर चेंज करने से कुछ ना कुछ प्रभाव सभी राशियों पे जरूर पड़ेगा। तो आज आ, मकर राशि पे क्या प्रभाव पड़ेगा पूरे साल, अप्रैल से लेके पूरे साल मकर राशि पे क्या प्रभाव पड़ेगा? सकारात्मक भी हो सकता है और नकारात्मक भी होता है। तो चलिए कुंडली को देखते हैं, समझते हैं। जो बताऊंगा वैसा होकर रहेगा, तो बने रहिएगा। देखिए मकर राशि में क्या हो रहा है। बृहस्पति तीसरे घर के स्वामी बने हैं और चौथे घर में आ गए हैं और बारहवें घर के भी स्वामी हैं, चौथे घर में विराजमान है। तो मतलब क्या, तीसरा घर कहीं ना कहीं छोटे भाई बहन या रिलेशन का होता है, किसी के साथ रिलेशनशिप, जैसे कि आजकल फ्रेंड सर्कल का रिलेशनशिप या रिश्तेदार हो गए, तो ये तीसरे घर का होता है। इस पर राहु का प्रभाव। <clears throat> मतलब क्या कि आपका अप्रैल के बाद से कुछ रिश्तेदारों के साथ खटपट हो सकता है, कुछ भाई बहनों के साथ दिक्कत हो सकता है, कुछ घर परिवार के घरेलू दिक्कतें बढ़ सकती हैं, किसी से अच्छे लोगों से संपर्क टूट सकता है, आपके पावर में कमी आ सकता है। तो कुछ राहु के प्रभाव होने के कारण से कुछ इस तरह की दिक्कतें परेशान कर सकती हैं अप्रैल के बाद से पूरे साल तक, ऐसा इंडिकेट कर रहा है, क्योंकि बृहस्पति उसी घर के स्वामी बने हुए हैं और बारहवें घर के भी स्वामी बने हुए हैं। और बारहवें घर के स्वामी बृहस्पति चौथे घर में अच्छे पोजीशन पे नहीं है, तो कुछ कोर्ट कचहरी की दिक्कतें बढ़ेंगी, कुछ स्वास्थ्य को लेकर दिक्कतें बढ़ेंगी, लड़ाई झगड़ा का तो बता ही दिया, कुछ मैरिज लाइफ में दिक्कतें बढ़ेंगी कि बारहवां घर मैरिज लाइफ का भी होता है। कुछ जगह परिवर्तन करोगे जो आपको नुकसान दे सकता है। कुछ परिवर्तन करना नहीं है, जॉब कुछ चेंज करना नहीं है, कुछ जगह नहीं चेंज करना है। कुछ भी अगर आप चेंज करते हैं तो आपके लिए नुकसान साबित हो सकता है। ऐसा मौका आपके पास आएगा 22 अप्रैल के बाद से कुछ जगह चेंज करना पड़े, लेकिन चेंज करोगे तो दिक्कत में आओगे, तो चेंज नहीं करना है।
अब चूंकि राहु वहाँ बैठा है चौथे घर में और बृहस्पति बैठे हैं, तो राहु तो सकारात्मक है और बृहस्पति वहाँ बैठे हुए हैं, तो राहु तो एनर्जी देंगे, तो बहुत एनर्जी के साथ, पावर के साथ आप क्या करोगे, अपने एनर्जी को दिखाओगे, जिस वजह से रिलेशनशिप खराब हो जाएगा। आप दिखाओगे कि मेरे पास ये है, मैं ऐसा हूँ, ये कर सकता हूँ, आप उन पर थोपोगे, जिस वजह से संबंध खराब होगा। ये चीज़ ध्यान रखने की आवश्यकता है। और कोर्ट कचहरी का दिक्कत है, स्वास्थ्य का दिक्कत है राहु की वजह से, लीवर को लेकर ध्यान रखना चाहिए आपको, जॉइंटिस ना हो इसका ध्यान रखिएगा। तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता है। आपके बृहस्पति आपके कुंडली में कैसे अच्छे पोजीशन में है तो कोई टेंशन नहीं है, खराब पोजीशन में है तो आपको काफ़ी दिक्कत दे सकते हैं, ठीक है। अब कुंडली में कैसा है वो कुंडली दिखवाने के लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप जान सकते हैं कि आपके कुंडली में बृहस्पति कैसा है। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लाइक कर, सब्सक्राइब कर, शेयर जरूर करेगा। जय हिंद, जय भारत।